अखिल भारतीय खदान मजदूर संघ ने आज श्रमिक और उद्योग विरोधी नीतियों को लेकर बिलासपुर में एस ई सी एल और सी एम पी एफ कार्यालय का घेराव किया। बिलासपुर में कोल क्षेत्र से आए हजारों श्रमिक आंदोलन में शामिल हुए। श्रमिकों ने कमर्शियल माइनिंग के लिए कोल ब्लॉक आवंटन पर रोक लगाने, ग्यारहवें वेतन समझौता के लिए शीघ्र कमेटी का गठन करने, दो हज़ार सत्रह से सेवानिवृत्त कर्मचारियों को अधिकारियों की तरह बीस लाख रुपए तक ग्रेच्युटी का भुगतान करने की मांग की। साथ ही सेवानिवृत्त कामगारों का पेंशन रिवाइज करने, कामगारों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने, कोरोना की वजह से मृत स्थायी और ठेका श्रमिकों में आश्रितों को पंद्रह लाख रुपए एक्स ग्रेसिया का भुगतान करने की मांग रखी।
दो मांग है, एक मांग प्रदर्श आ है जो कमर्शियल माइनिंग के बारे में है, हमारा वेतन समझौता ग्यारह, ये दो मांग लेके प्रमुख मांग जो है हम यहाँ पर आए हैं। दूसरा एस ई सी एल का कुछ मांग है जो यहाँ के अधिकारियों से हमारा मांग है कि बहुत से हमारे फाइल लंबित पड़े हुए हैं, पदोन्नति नहीं हो रहा है, I R system चौपट है, इसलिए ये सब मांगों को लेकर हम यहाँ पर हैं।
और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस वक्त हमारे साथ में लाइव जुड़ रहे हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। जितेंद्र, क्या प्रमुख मांगे और क्या कोई वार्तालाप का क्रम, बातचीत का क्रम शुरू हो पाया?
देखिए, Bharatiya Mazdoor Sangh लगातार अपनी मांगों को लेकर आंदोलनरत है और इसी कड़ी में आज जो राष्ट्रीय संगठन है उसके आह्वान पर आज ये आंदोलन यहाँ पर किया गया। बिलासपुर में एस ई सी एल मुख्यालय और सी एम पी एफ का जो मुख्य कार्यालय ऑफिस है इसके बाहर यहाँ पर घेराव और धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम आयोजित किया गया था। और इसमें अगर बात करें तो लगभग कोल क्षेत्र के हजारों जो श्रमिक संघ से जुड़े लोग हैं वो आज यहाँ पर धरना आंदोलन में शामिल हुए हैं। और इनकी जो प्रमुख मांगे मांगे हैं, क्योंकि जो कमर्शियल माइनिंग है उसमें जिस तरह से कोल ब्लॉकों का आवंटन किया जा रहा है उस पर रोक लगाने के साथ जो ग्यारहवें वेतन समझौता है उसके लिए शीघ्र कमेटी गठित करने जैसी कई मांगे हैं जिसको लेकर यहाँ पर जो आंदोलन है वो किया जा रहा है। हमारे साथ संघ के पदाधिकारी हैं, उनसे सीधे बात करते हैं। क्या कुछ प्रमुख मांगे रही हैं आप लोगों की आज जिसको लेकर आज आप लोग आंदोलन कर रहे हैं?
सर्व प्रमुख मांग तो जो कमर्शियल माइनिंग की नीति है भारत सरकार की, उस पर रोक लगाने की मांग है, क्योंकि हमारा श्रम संगठन का सरकार से समझौता हुआ था कि कमर्शियल माइनिंग में हम विराम लगाएंगे, श्रम संगठनों से सहमति लेने के बाद में ही इसमें आगे कार्यवाही की जाएगी। लेकिन उन्होंने इसका उल्लंघन करते हुए अपने मर्जी से कमर्शियल माइनिंग के लिए फिर से कोल अपरा का आवंटन चालू कर दिया है। दूसरा, ग्यारहवां वेतन आयोग का तिथि आ गया है जून में, इक्कीस जून, जून में एक तारीख से चालू हो जाएगा ग्यारहवां वेतन आयोग, लेकिन अभी तक कमेटी का गठन नहीं हुआ। हमारी मांग है कि शीघ्र ही वेतन आयोग के लिए कमेटी का गठन किया जाए और अन्य जो श्रमिक समस्याएं हैं जैसे कि हमारी पदोन्नति या और कंपनी आवास, चिकित्सा सुविधा, ठेका श्रमिकों की जो समस्याएं हैं उनको नियमित किया जाए। उनको जो बहुत लंबे समय से एक ही काम में लगे हुए हैं, तो ठेके
एक बात ये भी आई, जो भ्रष्टाचार और अनियमितता जैसे शिकायतें हैं जो सी एम पी एफ कार्यालय को लेकर आप लोग बोल रहे हैं, बात बात पर पैसा देना पड़ता है, इस तरह की ये दिक्कतें हैं और इस पर किस तरह का समाधान आप लोग चाहते हैं?
सी एम पी एफ ऑफिस मतलब उसको एक तरह से भ्रष्टाचार का ही कार्यालय मान हम लोग मान के चलते हैं। सी एम पी एफ कार्यालय में एक छोटा से छोटा काम बिना वहाँ भेंट पूजा चढ़ाए बिना वहाँ कोई व्यक्ति फाइल खोलने को तैयार नहीं होता है। ये हर कोई, हर व्यक्ति कितना भी बड़ा वो रहे, अधिकारी लोगों को भी उसमें समस्या आती है।
जी
हमारे सी एम पी एफ के उसमें अधिकारी भी शामिल हैं, कर्मचारी भी शामिल हैं, ठेका श्रमिक भी, लेकिन ऐसा कोई भी व्यक्ति दावा नहीं कर सकता कि मैं सी एम पी एफ कार्यालय में बिना कोई भेंट पूजा के अपना काम करा सकता हूँ।
आगे आप लोग किस तरह से आंदोलन को और गति देंगे, क्योंकि आज जिस तरह से आंदोलन में बड़ी संख्या में लोग जुटे, तो धनबाद में भी एक बड़ा आंदोलन और बैठक की चर्चा हो रही थी।
धनबाद में दस तारीख को सी एम पी एफ का जो मुख्यालय है उसमें हम लोग मांग पत्र लेके जाएंगे और धरना प्रदर्शन करेंगे।
चलिए जितेंद्र, जितेंद्र इन मांगों पर आंदोलन आगे किस तरफ बढ़ता है ये जरूर देखा जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपका भी धन्यवाद और जो लोग हमारे साथ जुड़े उनका भी धन्यवाद। कुल मिलाकर मजदूर अपनी मांग के ऊपर, दस सूत्री मांगों के ऊपर धरना कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जितेंद्र आपका।